Hello everyone, welcome to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। आज हम लोग डिस्कस करेंगे LOGICAL AND REASONING के बारे में। LOGICAL REASONING जिसका कि एक टॉपिक है इंग्लिश अल्फ़ाबेट, अंग्रेजी वर्णमाला से संबंधित जो है प्रश्न, जो कि किसके लिए इंपॉर्टेंट है तो वो है UP BEd entrance exam के लिए, UGC NET में भी रीजनिंग के क्वेश्चंस आते हैं, BEO के लिए, SUPERTET के लिए और अदर कॉम्पिटिशन्स के लिए रीजनिंग के क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। तो इसका एक टॉपिक है इंग्लिश अल्फ़ाबेटिकल टेस्ट, जिसको कि इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग कुछ बेसिक्स रूल्स देखेंगे। इन रूल्स को याद करने की ज़रूरत नहीं है, बस आप चीज़ों को एक से दो बार पढ़ लेंगे तो भी चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी। जैसे कि अंग्रेजी वर्णमाला में कुल 26 अक्षर होते हैं, ये तो सबको पता है कि अंग्रेजी वर्णमाला में कुल 26 अक्षर होते हैं। तो देखिए अक्षर को कैसे लिखा है मैंने, अक्षरों को मैंने एकदम सीधे क्रम में लिखा है, ठीक है, और इनके ऊपर नंबरिंग भी मैंने की है। नंबरिंग से आपको चीज़ें सॉल्व करने में बहुत ही सुविधा होगी। जैसे कि A B C D E F, तो देखिए एफ किस नंबर पे है, तो ये छठे नंबर पे है। इसी तरीके से जी एच आई जे के एल, तो एल कितने नंबर पे है, बारहवें नंबर पे। इसी तरीके से आर जो है अट्ठारह नंबर पे और एक्स जो है चौबीस नंबर पे। तो इस तरीके से ये चार अगर अल्फ़ाबेट के नंबर आप याद कर लेंगे, जैसे फलरस करके याद कर लेंगे, तो इनके आगे पीछे से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आएंगे वो बहुत आराम से सॉल्व हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स ये चार डिजिट जो है, चार नंबर जो है, ये अच्छे से देख लीजिए। आगे देखते हैं, आगे का रूल है जैसे कि ए बी सी डी, ये एकदम सीधा लिखा हुआ है, तो इसको हम लोग कहेंगे बायां पक्ष, लेफ्ट हैंड साइड, ठीक है। आगे देखते हैं, ये ए बी सी डी, तो ये उल्टा, जैसे एक्स जेड वाई एक्स, तो ये क्या है, ये दायां पक्ष है। इधर से अगर चलेगा ऐसे सीधे तो ये बायां पक्ष, और अगर इधर से पूछा तो ये दायां पक्ष हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो जो हमारा दायां होता है, जैसे कि हमारा दायां तो ये अल्फ़ाबेट का दायां, और हमारा बायां तो अल्फ़ाबेट का बायां। ये चीज़ें आप हमेशा याद रखिएगा, इसमें कंफ्यूजन मत होइएगा, कंफ्यूज मत करिएगा। जैसे कि कोई अल्फ़ाबेट है ए, तो ये क्या है, इसका इसका दायां पक्ष है, जिसको कि हम लोग राइट हैंड साइड कहते हैं। और ये क्या है, इसका बायां पक्ष, जिसको कि हम लोग लेफ्ट हैंड साइड कहते हैं। तो ये चीज़ें आप अच्छे से समझ लीजिए। आगे के रूल्स देखते हैं। बाएं से मतलब है हमारा आपके बाएं से, जैसे अभी मैंने बताया हमारा बायां मतलब अल्फ़ाबेट का बायां, दाएं से मतलब है आपके दाएँ से, जैसे जेड से ए, ठीक है? बाएँ से मतलब ए से जेड और दाएँ से मतलब जेड से ए, जेड से ए की तरफ़, ठीक है? आगे देखते हैं, वर्णमाला में के बाएँ, कभी कभी आता है के बाएँ, के बाएँ का अर्थ है बाईं तरफ़ या बाईं ओर। वर्णमाला में अगर के दाएँ लिखा हो तो इसका अर्थ है दाईं तरफ़ या दाईं ओर। आगे कर, ठीक है? तो ये बेसिक से रूल है जिसके जिसके ज़रिए हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। चलिए पहला एग्जाम्पल देखते हैं। तो सबसे पहले है क्वेश्चन है, अंग्रेज़ी वर्णमाला में बाएँ से बारहवें अक्षर, बाएँ से बारहवें अक्षर के बाएँ छठे स्थान पर कौन सा अक्षर होगा? तो फ्रेंड्स चलिए इसको सॉल्व करते हैं। बाएँ से बारहवां अक्षर कौन सा है? हम लोगों ने फलरस का नियम देखा था, तो बारहवें अक्षर पे आएगा एल, जैसे कि छठे पे आया एफ और बारहवें पे आया एल, ठीक है? तो अक्षर बारहवें अक्षर के बाएँ, तो के बाएँ ये इसका हो जाएगा दायां पक्ष और ये हो जाएगा बायां, ठीक है? तो क्या पूछा है? बाएँ से बारहवें अक्षर के बाएँ, तो बारहवें अक्षर के बाएँ मतलब इधर की तरफ छठे स्थान पर कौन सा अक्षर होगा, ठीक है? तो F G H I J K L. तो अब छठे स्थान पे देखते हैं तो फ्रेंड्स हम लोग एक दो तीन चार पाँच छः, तो इस तरीके से छठे स्थान पर कौन सा आंसर आएगा? तो ये आएगा एफ। तो अंग्रेजी वर्णमाला में बाएँ से बारहवें अक्षर के बाएँ छठे स्थान पर एफ हमारा आंसर ये आएगा, ठीक है? LOGICAL AND REASOING के क्वेश्चंस जब भी आप करिए पेन और पेपर लेके करिए, इससे चीज़ें बहुत जल्दी सॉल्व हो जाती हैं, ठीक है? और एग्जाम्पल्स देखते हैं, कुछ और एग्जाम्पल्स भी ले लेते हैं। अंग्रेजी वर्णमाला में बाएँ से पांचवें स्थान के दाएँ छठे स्थान पर कौन सा अक्षर आएगा? चलिए ये भी देख लेते हैं। तो अंग्रेजी वर्णमाला में बाएँ से, बाएँ से का मतलब हो जाता है कि सीधा सीधा ए बी सी डी, ठीक है? तो बाएँ से का मतलब होता है A B C D E F, मतलब बाएँ से पांचवा, पांचवें नंबर पे कौन सा आएगा? एक दो तीन चार और ये पांचवा, ठीक है? अब इसके पांचवे के स्थान के दाएँ, दाएँ मतलब इधर की तरफ, इधर हो जाता है बायां, ठीक है, इधर हो जाता है दायां।
और इधर हो जाता है बायां। ठीक है फ्रेंड्स, तो पांचवें स्थान के दाएं, तो के दाएं छठे स्थान पर कौन सा अक्षर होगा? तो आगे देखते हैं, जी एच आई जे के एल। तो कितने स्थान पर? पांचवें स्थान के दाएं छठे स्थान पर। तो छठा स्थान कौन सा होगा? जैसे कि एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। तो ये कौन सा अक्षर आएगा? तो आंसर आ जाएगा हमारा के। ठीक है, आंसर आ जाएगा हमारा के। इस तरीके से अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से पांचवें स्थान के दाएं छठे स्थान पर के अक्षर आएगा। I hope आप लोगों को चीज़ें समझ आ रही होंगी। एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं। अंग्रेजी।